दोस्तों, ज़्यादातर लोग ये जानते हैं कि Uttar Pradesh जनसंख्या की दृष्टि से देश का सबसे बड़ा राज्य है। दुनिया के अंदर केवल चार ही देश ऐसे हैं जिनकी आबादी 25 करोड़ से ज़्यादा है। इतनी बड़ी आबादी होने की वजह से यूपी के पास अनेक संभावनाएँ हैं और हर सेक्टर में संभावनाएँ हैं, लेकिन यूपी की कई और विशेषताएँ हैं जिनके बारे में ज़्यादा बात नहीं होती। जैसे देश की सबसे ज़्यादा उपजाऊ ज़मीन Uttar Pradesh में है। देश के कुल खेती लायक एरिया का 11 प्रतिशत हिस्सा यूपी में है। यहाँ एक और ख़ास बात यह है कि यूपी के पास देश की उपजाऊ ज़मीन तो 11 प्रतिशत है, लेकिन देश का 22 प्रतिशत लगभग अनाज अकेला Uttar Pradesh पैदा करता है। इसे देखते हुए कहा जा सकता है कि Uttar Pradesh फूड प्रोसेसिंग का एक बहुत बड़ा हब बन सकता है। प्रदेश में पर्याप्त रिसोर्सेज हैं। इसी तरह राज्य में डेयरी के क्षेत्र में भी अपार संभावनाएँ हैं। अगर खेती की दिशा में थोड़ा और ध्यान दिया जाए तो अनाज पैदावार में तीन गुना की बढ़ोतरी की जा सकती है। Uttar Pradesh सरकार इसे लेकर कोशिश भी कर रही है। एक और सेक्टर है जिसमें यूपी अच्छा काम कर रहा है, वो है एमएसएमई सेक्टर। एमएसएमई क्लस्टर औद्योगिक विकास का सबसे अच्छा बेस है। Uttar Pradesh में आज छियानवे लाख रजिस्टर्ड एमएसएमई यूनिट्स हैं। इन यूनिट्स ने प्रदेश में अनंत संभावनाओं को आगे बढ़ाया है। वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट अभियान ने Uttar Pradesh के परंपरागत प्रोडक्ट्स को प्रोत्साहित करने का काम किया है। उत्पाद की ब्रांडिंग, अच्छी तकनीक और अच्छी मार्केट उपलब्ध कराकर इस काम को आगे बढ़ाया गया है। इसके अलावा यूपी की भौगोलिक स्थिति की बात करें तो बिहार, झारखंड, छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश, राजस्थान, हरियाणा, उत्तराखंड और दिल्ली समेत Uttar Pradesh की सीमा पड़ोसी देश नेपाल से मिलती है। आज इन सभी से यूपी की चार लेन कनेक्टिविटी है। राजधानी लखनऊ को पूर्वी क्षेत्र से जोड़ने के लिए पूर्वांचल एक्सप्रेसवे, बुंदेलखंड क्षेत्र से जोड़ने के लिए बुंदेलखंड एक्सप्रेसवे, पश्चिमी Uttar Pradesh को पूर्वी Uttar Pradesh से जोड़ने के लिए गंगा एक्सप्रेसवे, देश की राजधानी को प्रदेश की राजधानी से जोड़ने के लिए यमुना एक्सप्रेसवे और आगरा लखनऊ एक्सप्रेसवे कनेक्टिविटी के बेहतरीन मॉडल बन चुके हैं। प्रदेश की राजधानी लखनऊ से डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर्स को चार लेन कनेक्टिविटी से जोड़ा गया है। देश का सबसे लंबा 16,000 किलोमीटर का रेल नेटवर्क Uttar Pradesh में है। ईस्टर्न और western dedicated freight corridor Uttar Pradesh से होकर गुजरते हैं। देश का पहला राष्ट्रीय जलमार्ग हल्दिया से वाराणसी के बीच शुरू हो चुका है। इस दिशा में प्रदेश सरकार और भी कदम आगे बढ़ा रही है।